दोस्तों, uttar pradesh के prayagraj में conductor पर चापड़ से हमला करने वाले लारेब हाशमी के बारे में जब पुलिस ने गहनता से छानबीन की और उससे पूछताछ की तो कई बड़े खुलासे सामने आए हैं। पुलिस सूत्र बताते हैं कि prayagraj में जब पुलिस ने इससे पूछा कि आखिर तेरे अंदर इतनी कट्टरता कहां से आई है, क्यों इतना कट्टर बना, तो उसने बताया कि वो अतीक अहमद जैसा बनना चाहता था। उसने कहा कि वो अतीक को बहुत पसंद करता था, उसे बहुत ज़्यादा प्रभावित था और इसी वजह से वो अतीक की तरह साफा भी पहना करता था, उसी की नकल किया करता था और अतीक अहमद की तरह ही क्राइम की दुनिया में नाम कमाना चाहता था। और जब अतीक की मौत हुई, मर्डर हुआ, उस समय वो काफ़ी दुखी भी हुआ था। उसे अतीक की दबंगाई और आपराधिक जो छवि थी वो बहुत पसंद थी और इसीलिए वो अतीक के पद चिन्हों पर चलता था और वो कट्टरपंथी जो है एक सोच उसके अंदर पनप रही थी। दरअसल लारेब हाशमी के घर से जब पुलिस ने छानबीन की तो लैपटॉप, फोन और कई इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस बरामद की। इसके जो लैपटॉप और फोन से मिला वो भी बहुत चौंकाने वाला था। सूत्र बताते हैं कि इस लैपटॉप में धर्म विशेष की कई वीडियो और फोटो थे जो बड़े मतलब जो है कट्टरपंथी टाइप के थे। पुलिस सूत्र बताते हैं कि हाशमी अपने मोबाइल फोन पर ज़्यादातर जो है तहरीक रे जो सुनता था वो पाकिस्तानी मौलाना की थी। उसके मोबाइल की सर्च हिस्ट्री भी के जो ज़्यादातर लिंक है वो भी जिहादी चरित्र के मिले हैं। लारेब हाशमी का मोबाइल की जो फॉरेंसिक जांच के लिए इसको लैब में भेजा गया है, लेकिन जो सामने से पता चल रहा है वो ये साफ बता रहा है कि ये कितना कट्टरपंथी हो चुका था। इसी वजह से इसके जो आतंकी कनेक्शन की जो आशंका है उससे इनकार नहीं किया जा सकता। और इसकी जांच सिर्फ इसकी नहीं हो रही, इसके परिजनों की भी जांच हो रही है, उनसे भी पूछताछ की जा रही है। घर में मिले कंप्यूटर, मोबाइल, पेन ड्राइव और चिप की जो है फोरेंसिक जांच की गई है और परिवार के जो दूसरे लोग हैं उनकी भी बैंक पासबुक की जांच कराई जा रही है। यूपी एटीएस और आईबी ने अपने स्तर पर जांच और पूछताछ कर ही रही है। और इसके अलावा जो करीबी के लोग थे जिनसे इसका उठना बैठना था, जिसके थ्रू ये बातचीत करता था, उनसे भी पूछताछ कर रही है, उनको भी जांच के दायरे में लाया गया है। और दोस्तों, ये जिस कॉलेज में पढ़ता था वहां के प्रबंधन ने फिलहाल इसको निलंबित कर दिया है और निष्कासन की प्रक्रिया भी शुरू कर दिया है। लारेब हाशमी के जो प्रिंसिपल रहे हैं उनका ये कहना था कि चुपचाप रहता था, घूना सा रहता था, बोलता नहीं था, बातचीत नहीं करता था, लेकिन ये उम्मीद नहीं थी कि ये इतना कट्टरपंथी माइंड का था और इसी वजह से इसके तमाम जो पक्ष है उसकी जांच की जा रही है। ये भी पता लगाने की कोशिश की जा रही है कि इसके ऊपर जो B.Tech की पढ़ाई थी वो पैसा कौन खर्च कर रहा था, इसके खर्चे कहाँ से चलते थे। जांच में ये भी पता चला है कि पिछले आठ महीने में सुबह चार बजे तक जो है वीडियो देखा करता था, कट्टरपंथी जो है जिहादी टाइप की जो वीडियो देखा जाता देखता था। और पिछले दो महीनों में तो इसने सबसे ज़्यादा जो पाकिस्तानी मौलाना है खादिम हुसैन रिजवी उसको ही देखा।
और मौलाना की तकरीर सुनता सुनता ये इतना कट्टरपंथी हो गया था कि पाकिस्तानी शब्दों का हूबहू जो है उच्चारण करता था, इस्तेमाल करता था। गोरखपुर के मंदिर में हमले के आरोपी अहमद मुर्तजा की तरह लबरेज हाशमी भी बिल्कुल कट्टरपंथी हो गया था और इसने भी उसी की तरह यूट्यूब के थ्रू ही कट्टरपंथी मानसिकता को अपनाया था, रेडिकलाइज हो चुका था पूरी तरह से और मौलाना खादिम से बहुत ज़्यादा प्रभावित था और इसीलिए वो लगातार खादिम हुसैन रिजवी के वीडियो देखता था। और आपने देखा होगा कि ये conductor पर हमला करने के बाद जो इसने एक वीडियो जारी किया था उसमें कहा था, ये खादिम हुसैन रिजवी, आपने कहा था अल्लाह के नाम पर घर से निकलो, फरिश्ते आएंगे, एक हत्या मत करना, इस्लाम के दुश्मनों के लाशों के ढेर लगा देना। दरअसल दोस्तों, पाकिस्तानी जो मौलाना खादिम हुसैन रिजवी तहरीक लब्बैक का संस्थापक था और इसने इस्लाम के लिए, जिहाद के लिए, लोगों को मरने के लिए, मारने के लिए उकसाने का काम किया करता था, यानी लोगों के दिमाग को माइंड वॉश करता था, उसमें कट्टरपंथी सोच पैदा करता था। इसने भी इसी वारदात के बाद जो है मौलाना खादिम की ही बात की। आप समझ सकते हैं कि कितनी खतरनाक सोच इन जैसे मौलवी नवयुवकों में या नई आने वाली पीढ़ी के दिमाग में भर रहे हैं। इस वारदात के बाद से ही इसका जो घर है उसके ऊपर ताला लटका हुआ है, घर के बाहर मीडिया का जमावड़ा लगा है। हालांकि जो पड़ोसी लोग हैं उनका यह कहना था कि हमें तो लगता था कि ये पढ़ा लिखा है, चुपचाप रहता था, किसी से बात नहीं करता था, लेकिन क्या ये इतना बड़ा कट्टरपंथी होगा, ये किसी को उम्मीद नहीं थी। दोस्तों, उसके पड़ोसियों को बड़े ही हैरानी हो, लेकिन पुलिस पूछताछ में हाशमी ने जो बताया है उसे साफ हो रहा है कि उसे अपनी हरकत पर, अपने किए पर बिल्कुल भी अफसोस नहीं है। और इससे पुलिस को भी ये समझ में आ गया कि इसका माइंड वॉश हो चुका था, ये पूरी तरह से कट्टरपंथी बन चुका था। और सिर्फ कट्टरपंथी नहीं बन चुका था, बल्कि जो मैंने पहले भी बताया था कि ये जो conductor पर हमला किया गया इसके पीछे इसकी निजी खुन्नस भी थी, निजी वजह भी थी। दरअसल जिस इंजीनियरिंग कॉलेज में ये पढ़ता था, यूनाइटेड इंजीनियरिंग कॉलेज, जहाँ से ये B.Tech कर रहा था, फर्स्ट ईयर का स्टूडेंट था, वहाँ पर ये तीन दिन पहले इस conductor के साथ बहसबाजी इसकी हुई थी। जब ये कॉलेज जा रहा था तो इसके साथ उसी कॉलेज के में क्लास में पढ़ने वाली छात्राएं भी थी और मात्र दस रुपये के टिकट के ऊपर इसने conductor के साथ विवाद किया और वहीं पर काफ़ी दोनों के बीच गर्मा गर्मी हुई। इस अपमान का ही बदला ये लेना चाहता था और इसी वजह से अपने साथ ये चापड़ लेकर आया था, ये तैयारी करके आया था कि उसको conductor को मारना है। और इसकी मौके की तलाश में ही जैसे ये conductor उस दिन इसको मिला, पच्चीस तारीख को इसने हमला कर दिया। हालांकि इसको उम्मीद था कि conductor बिल्कुल मर गया होगा, क्योंकि जिस बेरहमी से इसने अटैक किया था उससे बचने की कोई उम्मीद नहीं थी। और उसके बाद ही आपने देखा कि इसने वीडियो बनाया और बताया कि वो मर गया होगा, लेकिन भगवान जिसको बचाता है, जाके राखो साइयाँ, मार सके ना कोई। Conductor बच गया, लेकिन ये भी पकड़ा गया और इसके पकड़ने से जो वीडियो सामने आया उससे साफ जाहिर हो गया कि इसका माइंड वॉश हो चुका था। पाकिस्तानी मौलाओं की तहरीर ये सुनता था, पढ़ता था और कितना कट्टरपंथी बन चुका था। दोस्तों, अब सबसे बड़ा सवाल यही है कि इस तरह की कट्टरपंथी सोच, ये जहरीले जो बोल है वो कैसे रुकें, ताकि जो बड़े संख्या में युवा प्रभावित हो रहे हैं, उदयपुर में हुआ, अब Prayagraj में हुआ, ये सिलसिला कैसे खत्म हो? आप क्या सोचते हैं, जरूर बताएं। नमस्कार।